नमस्कार सुलकता सवाल में आपका सुभागत है और मैं हूँ आपके साथ वक्ता आज सवालों से इसी जलात हिजाब कैंग को सुलकाएंगे कटर पंतियों की कर्तूत को बेनकाप करेंगे क्योंकि एक मुस्लिम देश में महिलाओं के साथ अत्याचार की ऐसी तस्वीर आई है जिन्हें देखने के बाद आपकी रूह भी काप उठेगी आगे कुछ पताएं पहले दरिंदगी की ये तस्वीर देखिए ये इरान की पुलिस है जो हिजाब का विरोध करने वाली महिलाओं के साथ बरबरता कर रही है उन्हें खदेड खदेड कर मारा जा रहा है बेरहमी से पीटा जा रहा है इरान पुलिस के इसी कहर ने एक 22 साल की लड़की की जान दे ली उसके साथ कैसी कुरूरता की गई कि उसकी तस्वीरे रॉंगटे खड़े करतेंगी कर दोई कर दो दो नर है कि दोज कि दो रहा है कि गर घब हा कि दोड़ cartी अजसराओर है ar महसा अमिनी नाम की ये लड़की अबस दुनिया में नहीं रही इसे एरान पुलिस ने मौत के घाट इसलिए उतारा क्योंकि महसा अमिनी ने महिलाओं की आजादी हिजाब से आजादी की मांग उठाई सडकों पर हिजाब के खिलाफ उताराई जम कर प्रदाशन किया महसा अमिनी ने ना सिर्फ हिजाब बलकी लाखों महिलाओं के साथ इरान की दरिंदगी बरतने वाली पुलिस का विरोध भी किया डट कर सामना किया लेकिन इरान पुलिस इस लड़की पर कहर बनका तूट कई महिला पुलिस के साथ साथ पुरुषों ने भी इसे पहले तो बुरी तरह पीटा और फिर अपने साथ वैन में बंद करके जबरदस्ती उठा कर ले गई तीन दिन तक इरान पुलिस ने महिला को कस्टडी में रख कर बुरी तरह पीटा महसा अमनी का इतना बुरा हाल किया कि आखिर में उसकी मौत हो गई लेकिन एरान की महिलाएं भी हिजाप के खिलाफ प्रदाशन करने से रुकी नहीं एरान पुलिस से डरी नहीं उन्होंने सड़कों पर उतर कर महसा अमनी की मौत का भी फिरोध किया अस्पताल के बाहर एक अच्छा हो गई नारे बाजी की इरान की बरबरता बरतने वाली पुलिस पर भी सपाल उठाए अमिनी के अंतिम संसकार के लिए जुटी भीड ने सरकार के खिलाव जम कर नारे बाजी की और ताना शाह का नास हो जैसे नारे लगाए इरान में अब हालात ऐसे हो गए हैं कि महलाएं हिजाब उतार उतार कर फिक रही हैं मामले में पुलिस पर टॉर्चर के आरोप लग रहे हैं परिवार अमनी की पुलिस कस्टिडी में मौत की जाच की मांग कर रहा है लेकिन सरकार सिर्फ हाथ पर हाथ रख कर तमाशा देख रही है क्यों? क्योंकि एरान में हिजाब उतारने को कानूनन अपराध माना जाता है और इसकी सजा दी जाती है यानि खुली ताना शाही चल रही है जिससे सवाल सुलक रहे हैं हैरानी की बात तो ये है कि एरान सरकार ने हिजाब ना पहनने वाली महिलाओं के खिलाप आक्शन के लिए अलग से पुलिस टीम बनाई हुई है जो सिर्फ देश भर में बिना हिजाब वाली महिलाओं को पकड़ पकड़ कर टॉर्चर कर रही है तो एक तरफ इसलामिक देशों में महिलाओं हिजाब से मुक्ती चाहती है हिजाब उतार कर फेक रही है तो दूसरी तरफ हिंदुस्तान में उल्टा बवाल चल रहा है जहां खुद सरकार हिजाब जैसी कुपरता को खत्म कर महिलाओं को आजादी देना चाहती है लेकिन धर्म के ठेकेदारों का चरपंतीयों को ये बात हजम नहीं होती ये मुसलिम महिलाओं को भढ़का कर सड़कों पर उतार देते हैं हिजाब के समर्थन में प्रदर्शन करवाते हैं Muslim Production Law Board तक हिजाब को महिलाओं पर थोपने के लिए तमाशा कर रहे हैं अब इन्हें आँख खोल कर Islamic देशों की महिलाओं को देखना चाहिए कि कैसे वो आगे बढ़ने के लिए हिजाब जैसी कुपरता के लिए जान दाव पर लगा रही है लेकिन हिंदुस्तान में तो हिजाब को सियासी मुद्धा बना दिया गया है हिजाब के लिए च्छाती पीटी जाती है मामला High Court से होते हुए सुप्रीम Court में पहुँच चुका है कि हिजाब पहनना है तो अपने घर में पहनिये स्कूल कॉलेज का ड्रेस कोट काम होता है जहां सभी को समान नियम फॉलो करने पड़ेंगे यहां हिजाब या किसी भी धर्म के ड्रेस कोट को पर्मीश्रन नहीं दी जाएगी यानि सेक्शनिक संस्थानों में हिजाब पर प्रतेबंध हचाने से कोट ने साफ साफ इनकार कर दिया है हाई कोट की लतार से भी इने ठंडक नहीं पड़ी और ये कटरपन्ती महिलाओं पर हिजाब थोपने को लेकर सुप्रीम कोट पहुँच गए यानि हाई कोट के फैसले को उन्होंने चुनोती दी यहाँ भी हिजाब कैंग को मूँ की खान पड़ी सुप्रीम कोट से इन्हें पाठ पढ़ाते हुए कह दिया गया है कि नियम कहते हैं कि सैक्षनिक संस्थानों को ड्रेस तै करने का अधिकार है और हिजाब उससे अलग है कुछ नहीं मिला तो कटरपन्ती सिख समुदाई की पगड़ी क्रपान पर ही सवाल उठाने लगे दिया जाने लगा अपने देश को छोड़ ये कंटरपन्ती दूसरे देशों के कानून को लेकर छाती पीटने लगे तो वहीं जब कंटरपन्तियों की तरफ से अमेरिका के फैसलों का हवाला दिया तो पीछ नहीं कहा कि हम अपने देश की साथ अमेरिका और कैनेडा की तुलना कैसे कर सकते हैं हम बहुत रूड़ेवादी हैं पीछ ने कहा कि ये फैसले उनके समाज के संदर्भ में दिये गाए हैं जब शीश अदालत के पिछले फैसलों का हवाला दिया गया और समविधान के अनुचेत 19.1.1 और कपड़े पहनने के स्वतंतरता के बारे में एक तर्क दिया गया तो पीछ ने कहा आप इसे एक अतारकिक अंत तक नहीं लिजा सकते यानि कि कोट से लगातार इस कटरपंथी गैंग को तमाचा लग रहा है बाबजूद उसके भी ये लोग हिंदुस्तान में हिजाब महलाओं पर थोपने का काम कर रहे हैं यानि कि छूट इन्हें हजम नहीं हो रही है देश का कानून इन्हें चुपता है तो क्यूं ये कटरपंथी शरिया लागू नहीं करते क्यूं अपने और अपने बच्चों को शरिया लागू उन्हें हिजाब नहीं थोपते ये सब काम ये लोग अपने घरों में नहीं बलकि बाहर के मुसल्मानों को पागल बनाने के लिए करते हैं और इनके जहांसे में लोग आभी चाते हैं मतलब इसलामिक देशों में हिजाब का विरोध हो रहा है महिला हिजाब से आजादी चाहती है हिजाब उतार कर सडकों पर फेक रही है और जहां हिजाब से आजादी है वहाँ ये गैंग इस पर राजनीती करने को उतारू है खेर असलाम की ठेकेदारों को ये तस्वीर देखनी चाहिए कि महिलाओं का अधिकार भी कितने माइने रखता है लेकिन अब जो इरान से तस्वीर इस सामने आ रही है वो वाकई सब का कलेजा दहला रही है इरान सरकार और पुलिस की इस हरकत की चारो और आलोचना कर रही है इरान पुलिस की थूथू हो रही है जो महिलाओं के साथ इतना घिनोना बरताव कर रहे है सो लगता सवाल मैं आज के लिए इतना ही नए मुद्दे के साथ फिर पेश हूँगे तब तक के लिए देखते रहे हैं क्यापिटल टीवी नमस्कार अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुड़ने के लिए शुक्रिया कि मैं राजनीती करता ने पर राजनीती को बहुत गहरे तक समझता हूँ कि मैं लोगों के बीच रहता हूँ लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ कि पबलिक और पॉलिटिक्स की हारगन अपस को फूप पेंचांता हूँ संघर्ष की सियासत से सप्ता के सिंधासन तक मैं हर ख़मर से खरा सच निकांता हूँ ना कोई दौर ना कोई रेस क्यापिटल भी उत्तर्क देश कि अच्छे से जानता हूँ